एक ओल्ड बिजनेसमैन अपने लिए एक यंग वाइप बाई करता है। हमें बाद में पता चलेगा। हमारी मुवी का टाइम था 1600 का। और इस टोरी एमस्टर डैम की है। उस समें ट्यूली फ्लावर के लिए बहुत सारा डिमांड था। बहुत दूर से लोग इन्हें पाई करकर लाते थे। और इनकी ट्रेडिंग भी हुआ करती थी। इनकी वैल पर रही है। तुम्हारी लाइफ आगे हार टोकी और बिजनेसमैन के साथ तुम्हें एक अच्छी लाइफ जी सकती हो। सोफिया भी इस बात के लिए मान गई और बिजनेसमैन से वो शादी कर लेती है। ये बिजनेसमैन हमारा और एक मेन क्यारेक्टर है। इसका नाम था कॉर्नेलिस की एज ज़रा जादा थी। उसकी फर्स्ट वाइफ के डिलेवरी के वक्त टेथ हो गई थी। वो एक बेटा चाहता था। इसे वज़े से उसने सोफिया से शादी की थी। अब बहुत सारा टाइम गुजर गया पर फिर भी सोफिया प्रेगनन्ट हो नहीं रही है। आजकल मारिया खाने में बहुत ही ज़्यादा फिश ला रही थी। कॉर्नेलिस से बात नोटिस करता है। उसने पुछा क्या तुम्हें फिश वाले से प्यार हो गया है। वो सिर्फ मजग कर रहा था। पर एक्च्छल में मारिया को फिश वाले से प्यार हो गया था। उसका नाम था विलियम, रात में विलियम छुपकर मारिया के पास आ जाता और यह दोनों इंटिमेट हो जाते हैं, सोफिया और कॉर्नेलिस कंटिनूसली प्रेगनन्ट होने का ट्राइ कर रहे थे, पर कुछ भी हो नहीं रहा था, यह प्रावलम लेकर फिर सोफिया एक डॉक् को प्रेग करती थी, कर जल से जल प्रेगनन्ट हो जाए, एक दिन कॉर्नेलिस को लगा, कि उसे सोफिया के साथ एक पोट्रेट पेंटिंग बनानी चाहिए, उनकी सीटी में एक न्यू आर्टिस इमर्ज हो रहा था, इसका नाम था जान, जान एक टैलेंटेड और न्यू आ बिजनेस के बारे में बात करता, पर जान और सोफिया की बीच आखोई आखों में बात चल रही थी, जैसे कि हमें पता है, इनकी मेंड मारिया का विलियम के साथ अफेर चल रहा है, विलियम चाहता था कि वो जल्दी से अमिर बन जाए, ताकि मारिया को बहुत अच्छी सी लाइव दे पाए, इनकी सिटी में जल्दी अमिर बनने का एक ही रास्ता था, और वो था टूलिफ फ्लावर की ट्रेडिंग करना, यही ट्रेडिंग करना विलियम ने स्टार्ट कर दिया, एक दिन सोफिया की पेंडिंग बनाते वक्त जान ने रियलाइस किया, कि उससे प् बनाना चाहती, बाद में उख खुद ही अपना माइंड चेंज कर लेती है, अगली दिन विलियम मारिया से मिलने के लिए आया, उसने जो भी टूलिफ फ्लावर बाई किये थे, इसके पेपर्स उसे दिखाता है, कहता है इससे हम अमीर बनेंगे, और यहां से हमेशा के पर आया हुआ था, मरिया ने दर्वाजा खोला, तो जान उसे कहता है कि मैं उसे लेटर लिखूंगा, जब उसने सोफिया को लेटर लिखा, तो लेटर कॉर्णेलिस बढ़ता है, इस लेटर में लिखा था, कि सोफिया की टूलिफ फ्लावर के साथ, अपने घर पर पेंडि हो गया था, एक दिन विल्लियम ने जो टूलिफ बाई किये थे, यह वो देखने के लिए आया, नवन उसे टूलिफ दिखाती हों, नोटिस करती है, कि विल्लियम के टूलिफ में एक रियर टाइप का टूलिफ भी है, जो उसे अमीर कर देगा, विल्लियम को यह देखकर बह जाने के लिए उन मना करती है। कॉर्णलिस कहता है कि अगर तुम ने आओगे तो मैं भी नहीं जाता। पर सोफिया ने कहा मेरी तबीयत खराब नहीं है। तुम्हें अपने फ्रेंड से मिलना चाहिए। उसे जाने के लिए फोर्स करती है। पैरलल में हम देखते हैं कि विल विल्यम को लगा कि वो मारिया ही है। उसे आवाज लगाता है पर सोफिया रुकती नहीं। विल्यम ने फिर उसका पीछा किया। सोफिया जान से मिली और उसे किस कर रही थी। विल्यम उसे सही दरीगे से देख नहीं पाया। उसे लगता है कि मारिया का ही जान के साथ उसके पास आती है विल्यम उसे दूर करता है पर उस लड़की ने उसके सारे पैसे चुरा लिये थे ये पता चलने के बाद वो बहुत ही डिस्टब हो गया उस लड़की के ब्रदर के साथ उसकी फाइट हो जाती है विल्यम अपनी लाइफ के सारी इंपोर्टन चीज़े आज खो चुका था तो यहाँ से वो चला जाता है रात में कॉर्नलिस जब घर पर आया तो उसके आने से थोड़े टाइम पहले सोफिया घर पर आई हुई थी वो बाल-बाल उसकी नजरों से बच जाती है विल्यम को जो भी लगा उसके साथ जो भी हुआ इसके बारे में मारिया को काम से निकाल देगा मारिया अपने फैमिली के पास भी नहीं लोट सकती है वो शरम से मर जाना चाहती है सोफिया उससे ग creat तिय Twice तुम्हारे सिक्रेट रखने में तुम्हें help करूंगी पर अगर Cornelis को पता चला तो तुम्हें काम से निकाल देगा मारिया गहती कि तुम्हें मुझे protect करना पड़ेगा वरना मैं Cornelis को तुम्हारे और जान के बारे में पता दूंगी इस बात से सोफिया डर गई थी इसके बारे में वो जान से बात करती है एक रात Cornelis disturb होकर बैठा हुआ था सोफिया बुछती कि क्या हुआ Cornelis कहता है शायद God's मुझ पर जरा नाराज है फर्स टाइम जब मेरी वाइफ प्रेगनन थी तो उसे बहुत तकलीफ हो रही थी मैंने डॉक्टर से कहा था कि अगर मेरी वाइफ या बेटे की बीज में अगर आपको कोई चूज करना होगा तो मेरे बेटे को चूज करना इसी डिसीजन की वज़े से उसकी वाइफ और बेटे की डोनों की डेथ होगे अब कॉर्नेलिस को लगता है कि God उसे पनिश कर रहे है सोफिया कहती कि ऐसा कुछ भी नहीं है मैं आपको बतानी नहीं वाली थी पर मैं प्रेगनन्ट हूँ ये सोफिया ने जूट कहा था अभी अभी उसे एक आइड़ा आया है वो मारिया से कहती है कि हम एक नाटक करेंगे मैं प्रेगनन्टू इस तरीके से सब लोगों को दिखाएंगे जब तुमें बेबी होगा तो वो मेरा बेबी है इस तरीके से हम सब लोगों को बताएंगे इससे हमेशा तुम अपने बच्चे के पास रहे पाऊगी और मेरी ब्रॉलम भी सौल हो जाएगी ये सब करना डिफिकल्ट था पर फिर भी सोफिया ने डिसाइड कर लिया था पहले जिस बेइमान डॉक्टर के पास हो गई थी उसी को फिर से जूट कहने के लिए हायर वोग कर लेती है वो जूट मूट से सोफिया का चेक अप करने के लिए आता है वो हमेशा कॉर्नलिस को रूम से बाहर निकल देते थे और वो मारिया का चेक अप करता उस डॉक्टर ने कॉर्नलिस को ये भी खा था तुम्हें इस बार बेटा होने वाला है कॉर्नलिस बात से बहुत ही खुश था एक दिन काम करते होग मारिया को उल्टी आके सोफिया भी उसके पीछे-पीछे दुसरे रूम में आ जाती है उन्होंने कॉर्नलिस के सामने प्रिटेंड किया कि जैसे सोफिया कोई उल्टी आ रही है इसी दरीके से उसे हमेशा वो बेवकूब बनाते गए एक दिन सोफिया और जान जब एक साथ थे तो सोफिया उसे कहती है मेरे मरने के बाद ही कॉर्नलिस मुझे छोड़ सकता है वो अपने बच्पन के बारे में जश के बारे में बता रही थी यही बताते हुए टुलिफ्स गार्डन के बारे में भी वो बता देती है जान को इस टुलिफ्स के गार्डन के बारे में नहीं पता था उसे आड़ा आता है कि अगर इस garden से उसने कुछ टुलीफ चोरी कर लिये तो अमीर बन सकता है और सोफिया के साथ कहीं भी जा सकता है यही चोरी करने के लिए रात में अपने फ्रेंड के साथ पहुचा नने देख लेती है और जो उसे उसे सर पे मार कर बेहोश कर देती है सुबह होश आने के बाद जान सारी सिचुएशन नन को बताता है उसने कहा कि वो सोफिया से बहुत प्यार करता है इसी वज़े से उसने सब कुछ किया था वो एक चांस चाता था और इस टूलीफ का बिजनेस करना चाता था नन भी उस पर तरस खा कर ये बिजनेस करने के लिए उसे परमीशन दे देती है उसने कहा कि तुम्हें जो भी कमीशन मिलेगा इससे तुम ट्रेडिंग कर सकते हो जान को इस सब सुनकर बहुत अच्छा लगा उसने ट्रेडिंग करना स्टार्ट कर दिया था इस सब बिजनेस के बारे में कुछ नॉलेज आने के पाथ जान को इसमें एक उपरचिनेटी दीखिए इसके बारे में नन से बात करता है सब एक्समेशन सुनने के बात नन नन भी उसे टूली फ्लावर का सीड सेल करने की पर्मीशन दे दी थी अगर इसमें हो सकसेस हो गया तो सोफिया के साथ कहीं भी जा सकता है अचानक से मरिया का लेबर स्टार्ट हो गया सोफिया उसे लेकर उपर के रूम में चली जाती है उन्हेंने डॉक्टर को बुलाया डॉक्टर कॉर्नलिस को उनके रूम में आने ही नहीं देता थोड़ी दर में नीचे आया कॉर्नलिस पूछता है कि क्या सब कुछ ठीक है डॉक्टर ने बूचा कि कुछ पिछले दिनों सुफिया का body temperature ज़ादा था कॉर्नलिस ने कहा कि पिछले दिनों में उसे हाथ नहीं लगा क्योंकि डॉक्टर ने उसे बताया था कि प्रेंडनसी के वक्त उसके साथ intimate ना हो ये सारा सुफिया का ही plan था थोड़ी दर में मरिया की delivery successful होती है पर डॉक्टर नीचे आकर कॉर्नलिस से गये थे तुमारी wife की date हो चुकी है उपर सोफिया ने लेट कर मरने का नाटक किया इस बात से कॉर्नलिस को बहुत बुरा लगा वो सोफिया से बहुत प्यार करता था इस बार उसके लिए बेबी नहीं तो सोफिया जादा important थी ये सारी बाते जब वो डॉक्टर को पता रहा था तो इस सब कुछ सोफिया ने सुना था कॉर्नलिस उसकी इतनी care करता है और उस पर cheat कर रही है ये सब realize करकर सोफिया को बहुत तकलीफ होती है अब वो इसके लिए कुछ कर भी नहीं सकती थी ये नाटक हज से बहार चला गया था कॉर्नलिस डिस्टब होकर लास्ट टाइम सोफिया को किस करना चाता था पस सब लोग उसे रोक लेते हैं इसके parallel में हम देखते हैं इस जान टुलिप्स की ट्रेड करता है जान जब ट्रेड करकर घर पर आया तो जीन भी लोगों से उसने पहले पैसे लिये थे ये सारे उसके घर पर मुझूद थे जान को ट्रेड के पैसे मिलने के पहले टुलिप्स फ्लावर के सेड को डिलेवर करना पड़ेगा सब लोग उसे बिना पैसो के घर से बाहर नहीं निकलने दे रहे थे जान ने फिर अपने फ्रेंड को कहा ये जाओ और नंसे ओ फ्लावर लेकर आओ जान का फ्रेंड प्यक कर था तो उसने वान किया था कि प्लीज आज कुछ भी मत पीना सुफिया जान के फ्रेंड के घर पर पहुची तो वो रिलाइस करती है कि उसने एक बहुत बड़ी मिस्टेक किया वो इस तरीके से कॉर्णिलीज को धोगा नहीं देना जाती वो फिर से उसके घर जाने लग जाती है जान के फ्रेंड ने नंसे और फ्लावर ले लिया पर रस्ते से आते वक्त उसने एक आदमी को एक एनिमल को मारते हो देखा उसे बचाने के लिए रूप गया एनिमल को बचाने के लिए सब लोग उसे चेयर करने लग जाते है और वही पर ओ दारू पीने लग गया वहाँ से चली जाती है आज विल्यम सीटे में फिर से वापस आ चुका था यानि मारिया का बॉइफ्रेंड उसके बेटी का फादर वो मारिया से मिलने के लाया मारिया कहती है कि तुम कहा गए थे विल्यम ने कहा कि मैं आफरिका में था ये सुनकर मारिया उसे मारने लग जाती है विल्यम ने कहा कि तुमने मुझे पर चीट किया था इसी वज़े से मैं चला गया मारिया कहती कि जान के साथ मेरा नहीं तो सोफिया का अफेश चल रहा था उसने सारा सच-सच उसे बता दिया ये सब बताती हुए कॉर्नेलिस सब को सुन लेता है इससे कॉर्नेलिस को शौक लगा और इस पर वो बहुत सोचता है उसने मारिया को एक लेटर लिखा जिसमें लिखा था कि अपने बेटी का तुम अच्छे से खैल रखना वो यहाँ का घर और सारा बिजनेस मारिया और विल्यम के नाम करकर जाता है उसने मारिया से खा ये लोगों से कहना कि ये बेटी मेरी है तुमें कोई भी तंग नहीं करेगा उसकी खुद की फैमिली कम्लेट नहीं हो पाई पर वो मारिया और विल्यम की फैमिली कम्लेट करकर वहाँ से चला जाता है वो एक new country में फिर से अपनी life newly start करता है जान को जब पता चला कि सोफिया फिर से कॉर्नेल इसके पास चली के तो उसे ढूणने की बहुत कुशिश करता है नदी में सोफिया ने शौल फिका था ये देखकर जान को लगा इसमें डूपकर सोफिया की डेथ हो गई है इससे उसे बहुत बुरा लगता है इसके बाद मूवी में डारेक्ली आठ साल पीत गय है इतने टाइम में जान एक बहुत अच्छा आर्टिस बन गया था तो एक दिन नन उसे मिलने की लाई चर्ज की वाल पर पेंट करने का कॉंट्रेक्ट उसे वो दे देती है नन ने नोटिस किया इस जान ने सोफिया की बहुत सारी पेंडिंग्स बनाई हुई है वो हमेशा उसी की याद में पेंडिंग करता रहता है एक दिन जब जान चर्च में पेंटिंग कर रहा था, तो वही पर उसने सोफिया को नोटिस किया, ये दोनों फिर से एक दूसे से मिल गए थे, ये सब नन की वज़े से हुआ था, कॉर्नलिस ने भी एक न्यू कंट्री में अपनी लाइफ को फिर से स्टार्ट किया, फिर से श स्टोरी सुना कर उसे सब कुछ चीजे क्लियर कर देती है, क्यों उसकी बेटी है, इसी के साथ इस मूवी की हैपी एंडिंग हो जाती है, अगर आपको वीडियो अच लगा, तो प्लीज इससे लाइक और गमेंट जरू कर दीजेगा, ये बहुत सारी इससी तरीके से मूवी के बाद स्टोरी में बहुत सारे अलग-अलग ट्विस्ट आते हैं, अब आगे क्या होगा, ये हम आज के हमारे मूवी टुली फिवर 2017 की, एक हॉल्योड ड्रामा रोमेंटिक मूवी में देखेंगे, अगर आपको वीडियो चलगता है, तो प्लीज इससे लाइक और कमेंट जरू कर दीजेगा, अब इना किस दरीके, एक्स्पलिशन स्टार्ट करते हैं, मूवी की स्टोरिया में मरिया बता रही है, इसके बारे मैं में बाद में पता चलेगा, हमारी मूवी का टाइम था 1600 का, और इस स्टोरी एमस्टर डैम की है, उस समय ट्यूली फ्लावर के करती थी, एक दिन नर्न ने सोफिया को एक बहुत ही अमेर बिजनेसमैन को सेल कर दिया, उसे समझाती है कि अगर तुम यहाँ पर रही, तुमारी लाइफ आगे हार्ट हो की, और बिजनेसमैन के साथ तुम एक अच्छी लाइफ जी सकती हो, सोफिया भी इस बात के लिए मा सारा टाइम गुजर गया, पर फिर भी सोफिया प्रेगनन्ट हो नहीं रही थी, कॉर्णली इसका फ्रेंड उसे कहता है, तुम्हें सोफिया को छोड़ देना चाहिए, पर कॉर्णली से करने के लिए रेड़ी नहीं था, वो सोफिया के लिए केर करने लग गया था, उनके जल में मारिया को फिशवाले से प्यार हो गया था, उसका नाम था विलियम, रात में विलियम छुपकर मारिया के पास आ जाता, और ये दोनों इंटिमेट हो जाते हैं, सोफिया और कॉर्नलिस कंटिनूसली प्रेगनन्ट होने का ट्राइ कर रहे थे, पर कुछ भी हो नहीं ये प्रावलम लेकर फिर सोफिया एक डॉक्टर के पास गये, तो सब कुछ उसे बताती है, तो डॉक्टर डारेकली उसके साथ इंटिमेट होने के लिए रेडी था, वो उसे अपने बेडरूम में लेकर गया, फिर सोफिया ने रेलाइस किया कि ये करना क्या चाहता है, उस इसका नाम था जान, जान एक टैलेंटेड और न्यू आर्टिस्ट है, उस वज़े से उसके रेट्स बहुत ही कम थे, इसका फायदा कॉर्नलिस उठाना चाहता था, जान के फ्रेंड को कॉंटेक करकर कॉर्नलिस ने उसे कमिशन वर्क पर हायर कर लिया, पेंटिंग करने के जान जब सोफिया को फर्स टाइम देखता है, तो उसे वब बहुत अच्छी लगी थी, पेंटिंग करते हुए सोफिया के पास आने की वो कोशिश करता था, कॉर्नलिस हमेशा आपने बिजनेस के बारे में बात करता, पर जान और सोफिया की बीच आखोई आखों में बात जल रही थी, जैसे कि हमें पता है, इनकी मेंड मारिया का विल्यम के साथ अफेर चल रहा है, विल्यम चादा था कि वो जलदी से अमिर बन जाए, ताकि मारिया को बहुत अच्छी सी लाइफ दे पाए, इनकी सिटी में जलदी अमिर बनने का एक रास्ता था, और वो था पारनली से बात की और कहा कि जान को फायर कर दो उसे कहती है कि जान बहुत ही expensive है और उसे painting वो नहीं बनाना चाहती है बाद में वो खुद ही अपना mind change कर लेती है अगली दिन विल्लियम मारिया से मिलने के लिए आया उसने जो भी टूली flowers बाई किये थे इसके papers उसे दिखाता है कहता है इससे हम अमीर बनेंगे और यहां से हमेशा के लिए दूर चले जाएंगे मारिया भी यह सब सुनकर बहुत खुछ थी एक दिन जान ने सोफिया को टूली flower लाने के लिए कहा उसके हाथ में उसे रख कर उसकी बहुत ही beautiful सी painting बनाता है एक दिन बहुत सारा करेज ग फ्लावर के साथ अपने घर पर painting बनाना चाहता है यह flowers बहुत expensive थे तो पहले Cornelis से मना कर रहा था पर बात में हो गयता है सुबा जाना और शाम में वापस आ जाना सोफिया flowers लेकर जान के पास आई और एक दूसरे के साथ intimate हो जाते है पेंडिंग बनाने के बहान है इनका affair स्टार्ट हो गया था एक दिन विल्लियम ने जो tulips बाई किये थे यह वो देखने के लिए आया नवन उसे tulips दिखाती हों नोटिस करती है कि विल्लियम के tulips में एक अगर तुम नहीं आओगे तुम नहीं जाता पर सोफिया ने के पहने है उसे जाने के लिए फोर्स करती है पैरलल में हम देखते हैं कि विल्लियम अपने tulips को सेल करने के लिए मार्केट में आया और उसे बहुत अच्छी प्राइज मिली अब वो अमिर बन चुका था तो ड विल्यम को लगा कि वो मारिया ही है, उसे आवाज लगाता है पर सोफिया रुकती नहीं, विल्यम ने फिर उसका पीछा किया, सोफिया जान से मिली और उसे किस कर रही थी, विल्यम उसे सही दरीगे से देख नहीं पाया, उसे लगता है कि मारिया का ही जान के साथ अफेर चल और इस वज़े से वो बहुत ही heart broken हो गया intimate होने के बाद जान और सोफिया एक दुसरे से I love you कहते है एक दुसरे की बिना जी नहीं सकते है अपने heartbreak के बाद William दारू पिने के लिए आया एक sex worker को पता था कि William के पास बहुत सारे पैसे है उसके पास आती है William उसे दूर करता है पर उस लड़की ने उसके सारे पैसे चुरा लिये थे ये पता चलने के बाद वो बहुत ही disturb हो गया उस लड़की के ब्रदर के साथ उसकी fight हो जाती है William अपनी life के सारी important चीज़े आज खो चुका था तो यहाँ से वो चला जाता है रात में Cornelis जब घर पर आया तो उसके आने से थोड़े टाइम पहले सोफिया घर पर आई हुई थी वो बाल-बाल उसकी नजरों से बच जाती है William को जो भी लगा उसके साथ जो भी हुआ इसके बारे में मारिया को कुछ भी पता नहीं था उसे लगता है कि William ने उसे धोका दिया इस वज़े से बहुत ही डिस्टब हो गई थी सारी बाते उसने सोफिया से कही उसने ये भी कहा कि मैं अब प्रेगनंट हू ये एक बड़ा प्रॉलम था अगर इसके बारे में Cornelis को पता चला तो मारिया को काम से निकाल देगा मारिया अपने फैमिली के पास भी नहीं लोट सकती वो शरम से मर जाना चाहती है सोफिया उसे कहती है तुम्हारे सिक्रेट रखने में तुम्हें हेल्प करूंगी पर अगर Cornelis को पता चला तो तुम्हें काम से निकाल देगा मारिया गहती कि तुम्हें मुझे प्रोटेक करना पड़ेगा वरना मैं Cornelis को तुम्हारे और जान के बारे में बता दूंगी इस बात से सोफिया डर गई थी इसके बारे में वो जान से बात करती है एक रात Cornelis disturb होकर बैठा हुआ था सोफिया बुछती कि क्या हुआ Cornelis कहता है शायद God's मुझे पर जरा नाराज है फर्स टाइम जब मेरी वाइफ प्रेगनन थी तो उसे बहुत तकलीफ हो रही थी मैंने डॉक्टर से कहा था कि अगर मेरी वाइफ या बेटे की बीज में अगर आपको कोई चूज करना होगा तो मेरे बेटे को चूज करना इसी डिसीजन की वज़े से उसके वाइफ और बेटे की डोनों की डेथ होगे अब कॉर्नेलिस को लगता है कि गॉड उसे पनिश कर रहे है सोफिया कहती कि ऐसा कुछ भी नहीं है मैं आपको बताने नहीं वाली थी पर मैं प्रेगनन्ट हूँ ये सोफिया ने जूट कहा था अभी अभी उसे एक आइड़ा आया है वो मारिया से कहती है कि हम एक नाटक करेंगे मैं प्रेगनन्ट हूँ इस तरीके से सब लोगों को दिखाएंगे जब तुम्हें बेबी होगा तो वो मेरा बेबी है इस तरीके से हम सब लोगों को बताएंगे इससे हमेशा तुम अपने बच्चे के पास रहे पाऊगी और मेरी ब्रॉलम भी सौल हो जाएगी ये सब करना डिफिकल्ड था पर फिर भी सोफिया ने डिसाइड कर लिया था पहले जिस बेइमान डॉक्टर के पास हो गई थी उसी को फिर से जूट कहने के लिए हायर वोग कर लेती है वो जूट मूट से सोफिया का चेक अप करने के लिए आता है वो हमेशा कॉर्नलिस को रूम से बाहर निकल देते थे और वो मारिया का चेक अप करता उस डॉक्टर ने कॉर्नलिस को ये भी कहा था तुम्हें इस बार बेटा होने वाला है कॉर्णेलिस बात से बहुत ही खुश था एक दिन काम करते होग मारिया को उल्टी आके सोफिया भी उसके पीछे पीछे दुसरे रूम में आ जाती है उन्होंने कॉर्णेलिस के सामने प्रिटेंड किया जैसे सोफिया कोई उल्टी आ रही है इसी दरीके से उसे हमेशा वो बेवकूब बनाते गए एक दिन सोफिया और जान जब एक साथ थे तो सोफिया उसे कहती है मेरे मरने के बाद ही कॉर्णेलिस मुझे छोड़ सकता है वो अपने बच्पन के बारे में जश के बारे में बता रही थी यही बताते हुए टुलिफ्स गार्डन के बारे में भी वो बता देती है जान को इस टुलिफ्स के गार्डन के बारे में नहीं पता था उसे आड़ा आता है कि अगर इस गार्डन से उसने कुछ टुलीफ चोरी कर लिये तो अमीर बन सकता है और सोफिया के साथ कहीं भी जा सकता है यही चोरी करने के लिए रात में उपने फ्रेंड के साथ पहुचा नने देख लेती है और जो उसे उसे सर पे मार कर बेहोश कर देती है सुबह होश आने के बाद जान सारी सिचुएशन नन को बताता है उसने कहा कि वो सोफिया से बहुत प्यार करता है इसी वज़े से उसने सब कुछ किया था वो एक चांस चाता था और इस टूली का बिजनेस करना चाता था नन भी उस पर तरस खा कर ये बिजनेस करने के लिए उसे परमीशन दे देती है उसने कहा कि तुम्हें जो भी कमीशन मिलेगा इससे तुम ट्रेडिंग कर सकते हो जान को इस सब सुनकर बहुत अच्छा लगा उसने ट्रेडिंग करना स्टार्ट कर दिया था इस सब बिजनेस के बारे में कुछ नॉलेज आने के पाथ जान को इसमें एक उपरचिनेटी दीखिए इसके बारे में नन से बात करता है सब एक्समेशन सुनने के पाथ नन नन भी उसे टूली फ्लावर का सीड सेल करने की पर्मीशन दे दी थी अगर इसमें हो सकसेस हो गया तो सोफिया के साथ कहीं भी जा सकता है अचानक से मरिया का लेबर स्टार्ट हो गया सोफिया उसे लेकर उपर के रूम में चली जाती है उन्हेंने डॉक्टर को बुलाया डॉक्टर कॉर्नलिस को उनके रूम में आने ही नहीं देता थोड़ी दर में नीचे आया कॉर्नलिस पूछता है कि क्या सब कुछ ठीक है डॉक्टर ने बूचा कि कुछ पिछले दिनों सुफिया का body temperature ज़ादा था कॉर्नलिस ने कहा कि पिछले दिनों में उसे हाथ नहीं लगा क्योंकि डॉक्टर ने उसे बताया था कि प्रेंडनसी के वक्त उसके साथ intimate ना हो ये सारा सुफिया का ही plan था थोड़ी दर में मरिया की delivery successful होती है पर डॉक्टर नीचे आकर कॉर्नलिस से गये थे तुमारी wife की date हो चुकी है उपर सोफिया ने लेट कर मरने का नाटक किया इस बात से कॉर्नलिस को बहुत बुरा लगा वो सोफिया से बहुत प्यार करता था इस बार उसके लिए बेबी नहीं तो सोफिया जादा important थी ये सारी बाते जब वो डॉक्टर को पता रहा था तो इस सब कुछ सोफिया ने सुना था कॉर्नलिस उसकी इतनी care करता है और उस पर cheat कर रही है ये सब realize करकर सोफिया को बहुत तकलीफ होती है अब वो इसके लिए कुछ कर भी नहीं सकती थी ये नाटक हद से बहार चला गया था कॉर्नलिस डिस्टब होकर लास्ट टाइम सोफिया को किस करना चाता था पस सब लोग उसे रोक लेते हैं इसके parallel में हम देखते हैं इस जान टुलिप्स की trade करता है उसके पास एक rear spaces थी तो इस वज़े से उसे बहुत बड़ा प्रॉफिट हुआ सोफिया को एक कॉफिन में डाल कर ले जा जाता है ये सब करने में जान के फ्रेंड ही उसे help कर रहे थे कॉर्नलिस बहुत ही emotional हो गया था अपनी newborn baby का नाम भी वो सोफिया रखता है मारिया उसे promise करती है मैं आपकी बेटी का अपनी खुद की बेटी की तरह खयाल रखूंगी जान जब trade करकर घर पर आया तो जीन भी लोगों से उसने पहले पैसे लिये थे ये सारे उसके घर पर मोजूद थे जान को ट्रेड के पैसे मिलने के पहले टूली फ्लावर के सेड को डिलेवर करना पड़ेगा सब लोग उसे बिना पैसो के घर से बाहर नहीं निकलने दे रहे थे जान ने फिर अपने फ्रेंड को कहा इजाओ और नंसियो फ्लावर लेकर आओ जान का फ्रेंड प्यक कर था तो उसने वॉन किया था कि प्लीज आज कुछ भी मत पीना सुफिया जान के फ्रेंड के घर पर पहुची तो वो रिलाइस करती है कि उसने एक बहुत बड़ी मिस्टेक की है वो इस तरीके से फ्लावर का है उसका फ्रेंड ट्रंग था और वैसे उसने उस फ्लावर को खा लिया था उसने सब कुछ बरबाद कर दिया सुफिया घर पर पहुच्छ दिया कॉर्नलिस को अपनी बेटी के साथ देखती है उसने रेलाइस किया कि अपनी गल्दी सुधारने के लिए उसे लेट हो चुका है वो अपनी शॉल नदी में फेक कर वहाँ से चली जाती है आज विल्लियम सीटे में फिर से वापस आ चुका था यानि मारिया का बॉइफ्रेंड उसके बेटी का फादर वो मारिया से मिलने के लाया मारिया कहती है कि तुम कहा गए थे विल्लियम ने कहा कि मैं आफरिका में था ये सुनकर मारिया उसे मारने लग जाती है विल्लियम ने कहा कि तुमने मुझे पर चीट किया था इसी वज़े से मैं चला गया मारिया कहती कि जान के साथ मेरा नहीं तो सोफिया का अफेश चल रहा था उसने सारा सच-सच उसे बता दिया ये सब बता दियो है कॉर्नेलिस सब कुछ सुन लेता है इसे कॉर्नेलिस को शौक लगा और इस पर वो बहुत सोचता है उसने मारिया को एक लेटर लिखा जिसमें लिखा था कि अपने बेटी का तुम अच्छे से खैल रखना वो यहाँ का घर और सारा बिजनेस मारिया और विल्यम के नाम करकर जाता है उसने मारिया से खा कि लोगों से कहना कि यह बेटी मेरी है तुमें कोई भी तंग नहीं करेगा उसकी खुद की फैमिली कम्लेट नहीं हो पाई और वो मारिया और विल्यम की फैमिली कम्लेट करकर वहाँ से चला जाता है वो एक न्यू कंट्री में फिर से अपनी लाइफ न्यूली स्टार्ट करता है जान को जब पता चला कि सोफिया फिर से कॉर्नेलिस के पास चली के तो उसे ढूणने की बहुत कुशिश करता है नदी में सोफिया ने शौल फिका था ये देखकर जान को लगा इसमें डूपकर सोफिया की डेथ हो गई है इससे उसे बहुत बुरा लगता है इसके बाद मूवी में डारेकली आठ साल पीत गय है इतने टाइम में जान एक बहुत ही अच्छा आर्टिस बन गया था तो एक पर उसने सोफिया को नोटिस किया ये दोनों फिर से एक दूसे से मिल गए थे ये सब नन की वज़े से हुआ था कॉर्नलिज ने भी एक न्यू कंट्री में अपनी लाइफ को फिर से स्टार्ट किया फिर से शादी की और अब उसे बेटा भी हो गया था मारिया और विलियम अब बिजनेस की वज़े से रीच हो चुके थे तो अच्छी लाइफ जी रहे थे ये पूरी स्टोरी मारिया अपनी बेटी सोफिया को बता रही थी चोटी सोफिया को भी लगता था यो कॉर्नलिज की बेटी है पर मारिया इस स्टोरी सुना कर उसे सब कुछ चीजे क्लियर कर देती है क्यों उसकी बेटी है इसी के साथ इस मुवी की हैपी एंडिंग हो जाती है अगर आपको वीडियो अच लगा तो प्लीज इससे लाइक और कमेंट जरूर कर दीजेगा यह बहुत सारी इससे तरीके से मुवीज लेकर आत रहता हो तो प्लीज इस चानल को सब्सक्र झाल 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 झाल